हेलो क्रेटिम मा फैमली, आज मैंने 10 साल की बच्ची की पुरानी जीन्स से एक स्कट बनाई है, जिसमें मैंने मसीन की इंपरेड़ी करी वही है, जहाँ पे एक कट था वहाँ हमने फ्लार दिया है, तो चलिए देखते हैं, जिस बच्ची की स्कट बनी है, ये उसके पापा की जीन्स है, इसके हमने बाटम पार्ट को कट कर लिया है, इसकर्ट हमने कलियों वाली दिये है, इसके लिए हमने जीन्स के चारो पार्ट अलग अलग कर लिये है, जीन्स के चारो पार्ट को अगर हम फोल्ड करेंगे तो हमारे आठ पार्ट होंगे, इसकर्ट हम इसमें से छे पार्ट से बनाएंगे बाकी दो पार्ट हम बैल्ट में यूज़ करेंगे जीन्स का साइज 40 है इसमें से 10 सल की बच्ची की बहुत अराम से इसकरटा जाएगे पहले हमने बैक पार्ट लिये हैं दोनों बैक पार्ट को हम फूल करेंगे पॉकेट की नीची की साइट तक पॉकेट हम निकाल लेंगे लैंध हमने 15 लिये है जीन्स की बैक से हमारे 4 पार्ट निकलेंगे और 4 पार्ट हमारे फ्रंट से निकलेंगे इन 8 पार्टों को हम कट कर लेंगे आठ में से six part हमारी skirt में काम आएंगे और जो दो पार्ट होंगे उससे हम बैल्ट रेडी करेंगे skirt के लिए जो पतले वाले चार पार्ट होंगे वो लेंगे हम और चौड़े वाले हम सिर्फ दो पार्ट लेंगे ये skirt हमारी 6 कलियों की बनेगी तीन हमारे front में आएंगी कलियों और तीन हमारे back side में आएंगी जो चौड़े वाले part लिये थे हमने उनको हम save दे के equal करेंगे अब हम 6 पार्टों को fold कर लेंगे दोनों पत्ले वाले part side में होंगे और center वाला part चौड़ा होगा इनको measure करते हैं fold करने के बाद पहला और तीसरा वाला 2.5 इंच का है और center वाला 3 इंच का जो खोलने पे 6 इंच का आएगा अब हम इन सब पार्टों खोल लेते हैं center की दोनों side से हम पत्ले वाले part को जोड़ेंगे इस तरह से हमारे skirt का front और back part दोनों ready हो गए है दोनों part को हम एक side से stitch कर लेंगे ये skirt हम fitted बना रहे हैं इसले हम इसमें one side jeep लगाएंगे jeep हमने उन्टी करके लगाई है एक side से अब skirt के दूसरी side से उसे हम seal देंगे ये हमने इसमें jeep चोड़ दी है jeep के end से एक इंच पहले से हम सिलाई लगा देंगे जिसे की skirt का part जूड़ जाएगा skirt का घेर तयार है ये skirt हम fitted बनाने वाले हैं तो अब हम इसकी belt मेजर कर लेंगे skirt का उपर का घेर 36 है तो हमें 36 के हिसाब से belt चाहिए belt की चोड़ाई हम 2.5 इंच लेंगे अब हम दो पीज को मिलाके पूरी belt रेड़ी कर लेते हैं skirt पे जब हम belt जोड़ेंगे तो skirt को हम सिधी साइड रखेंगे belt का part हम उल्टी साइड से जोड़ेंगे अब इसे हम 4 उत्रफ से stitch कर लेंगे थोड़ा सा part हम कौर्णी में बढ़ाके रखेंगे यह हमने belt को जोड़ लिया है अब हम belt को सिधी करेंगे belt को सिधी करके हम थोड़ा सा फोड़ करके उल्टी साइड से ही हम इससे शिलाई लगाएंगे जिस तरह से हमने वीडियो में दिखा रखा है आप वैसे वैसे शिलाई करते जाएए अब बैल्ट को फोल्ड करके हम इसके उपर इस्टिस कर देंगे हमारी स्कल्ट रेडी है अब इसमें हम डेकुरेट करने के लिए मसीन की इंब्राइडी करेंगे मेरे पास उसा जनॉम है जिससे हम इसमें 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 सेलेक्टर दिये होते हैं में खड़ाई होती है जिसमें आपको सिल सेलेक्टर सेट करना है अपने आप हो जाएगी इस थारे से हमने अपने स्केट में एंस पिरेड़ी कर ली है इस पिरेक्ट में बैल के स्टिफ लगाarestगे जोटा साक था है इस हमें एक फ्लार दिया है यह हमने हैंड एंब्रिठ फ्लार मना एक अब हमारी स्कल्ट पूरी तरह से रेड़ी है आप जुरूर बताइएगा हमें आपको स्कल्ट कैसी लगी